नमस्कार दोस्तों, आपको मेरे यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत है जिसका नाम है Buy Sell Signal software. तो अगर आप शेयर मार्केट में काम करते हैं और लॉस से परेशान हैं या फिर आप जितना एक्सपेक्ट कर रहे हैं उतना रिटर्न आपको नहीं मिल रहा है, तो थोड़ा सा टाइम निकाल के मेरा वीडियो को देख लीजिए, शायद ही आपके लिए कुछ बेनिफिट हो सकता है। आज को मैं देखिए कुछ लाइव वीडियो बना रहा हूँ Nifty फ्यूचर के ऊपर बेस करके। तो लास्ट 10 से 15 दिन का मैं एक परफॉर्मेंस दिखाने जा रहा हूँ और उसमें मैं दिखाऊंगा हम लोग का सॉफ्टवेयर ने क्या परफॉर्मेंस देखे गया है और मार्केट में किस हिसाब से आपको काम करना चाहिए। बेसिकली मार्केट का जो मेन चीज़ होता है, मार्केट का सेंटीमेंट या ट्रेंड को समझना है। अगर आप मार्केट का सेंटीमेंट को समझ जाएंगे या मार्केट का ट्रेंड को समझ जाएंगे तो आप कहीं पर भी इजीली अपना प्रॉफिट बना सकते हैं। तो देखिए Nifty फ्यूचर का चार्ट को मैं एकदम सिक्स छः महीना सिक्स मई से एक्सप्लेन कर रहा हूँ। ये जो ब्लू कलर का एरो दिखाई दे रहा है ये आपका सिग्नल है। जब भी कोई सिग्नल बनता है ऑटोमेटिकली स्क्रीन के ऊपर एक पॉपअप आ जाएगा। अब मेन चीज़ होता है जो समझना, ये जो बाय का कॉल बना है ये कॉल में आपको ट्रेड करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो इसमें सिंपल हम लोग मार्केट का ट्रेंड को फॉलो करते हैं। यहाँ पर दो कंडीशन है हम लोग का, एक है मिडिल में आपको एक लाइन दिखाई देगा जो देखिए पहले रेड था और यहाँ से लाइन ग्रीन होकर कंटिन्यूसली ऊपर का तरफ जा रहा है, और मिडिल में आपको कुछ वायलेट टाइप का कैंडल दिखाई देगा जिसे हम लोग ट्रेंड कैंडल कहते हैं। तो ट्रेंड को समझना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। जो छः तारीख को जो बाय का कॉल बना था उस टाइम मार्केट में कौन सा ट्रेंड था, बाइंग ट्रेंड था या सेलिंग ट्रेंड था। तो अगर आपको ये लाइन का कलर ग्रीन दिख रहा है इसका मतलब है मार्केट में जो ट्रेंड है वो बाइंग ट्रेंड है, तो ये बाय का कॉल आपके लिए सक्सेसफुल हो सकता है। तो देखिए छः तारीख को बाय का कॉल को कंटिन्यू किया, छः तारीख को पूरा मार्केट दिन चला। सात तारीख को देखिए मार्केट गैप अप हुआ, उस दिन मार्केट बहुत ही ख़राब था, मगर मार्केट में कोई फ्रेश कॉल नहीं आया, सिर्फ मिडिल का लाइन का कलर ग्रीन को ही कंटिन्यू कर दिया। इसका मतलब है उस दिन भी सात तारीख को भी छः तारीख का जो बाय का कॉल था उसको कंटिन्यू करना था। उसके बाद दस तारीख को भी देखेंगे तो यही ग्रीन लाइन कंटिन्यू होके यहाँ पर आके ख़त्म हुआ है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो लाइन है, ये लाइन आपको इंडिकेट कर रहा है छः तारीख से लेके दस तारीख तक मार्केट में जो ट्रेंड है ये टोटली बाइंग ट्रेंड है। तो इस ट्रेंड में आप जो भी काम कीजिएगा ओनली बाइंग में ही काम कीजिएगा, सेलिंग करने का मतलब ही है आपका पोजीशन रिस्क में है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है मार्केट का इस ट्रेंड को समझना। अगर आप इस ट्रेंड को समझ जाएंगे तो काम बहुत ही ईजी हो जाएगा। दस तारीख में देखिए मार्केट में सेलिंग ट्रेंड आया है, ये रेड कलर का एरो ये सेल का कॉल है। अब यहाँ पर देखिए ब्लू कलर का एक एरो दिख रहा है, ये बाय का कॉल, ये ब्लू कलर का एरो ये आपका बाय का कॉल है, मगर मिडिल का लाइन देखिए यहाँ से रेड होना शुरू किया, यहाँ से लेके यहाँ तक ये आपका रेड लाइन था। तो इसका मतलब है दस तारीख से लेके लगभग चौदह तारीख तक मार्केट में जो ट्रेंड था Nifty का वो सेलिंग ट्रेंड था। आपको जो भी फोकस करना था सेलिंग में था।
बाइंग में आपको फोकस नहीं करना है। देखिए बाय का कॉल बना था, मगर मिडिल का लाइन जे तो रेड है, मतलब ये बाय का कॉल आपके हिसाब से फॉल्स हो जाएगा। मगर यहाँ पर मेरा एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत क्लाइंट मुझसे पूछता है जो सिग्नल रिपेंड होता है कि नहीं। देखिए मेरा यहाँ पर एक बार सिग्नल आ गया तो ये कंफर्म हो गया है, भले ही मार्केट गिर जाएगा मगर सिग्नल बाद में गायब हो जाने का कोई ऑप्शन नहीं है। तो सिग्नल चाहे जो भी बने आपको ट्रेंड का साथ मैच करके पकड़ना है। अगर ट्रेंड का साथ मैच करके आप सिग्नल को पकड़ेंगे तो आपको अपना रिजल्ट अच्छा दिखेगा। तो देखिए 10 तारीख से लेकर 14 तारीख में मार्केट में जो ट्रेंड था, Nifty में सेलिंग ट्रेंड था, इसका अंदर आपको सेल ही करना था। तो जो भी बंदा सेलिंग ट्रेंड को प्रेफर कर किया है वो एक अच्छा रिजल्ट लेके निकला है। उसके बाद देखिए 17 तारीख को आपको यहाँ पर मार्केट में बाइंग ट्रेंड शुरू हुआ। आप यहाँ से लेके यहाँ तक कंटिन्यू देखते हैं। ये 17 तारीख को बाय का कॉल दिया था और ये आपका चला है लगभग 18 तारीख, 17 18 दो दिन मार्केट में बाइंग ट्रेंड था। मिडिल का लाइन देखिए यहाँ पर टोटली ग्रीन था, अब यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे बाइंग के लिए। और उसका बाद 19 तारीख को फिर से मार्केट में सेलिंग का ट्रेंड आ चुका है और अभी भी ये सेलिंग ट्रेंड कंटिन्यू कर रहा है। ये देखिए आपका करंट पोजीशन में आप इसको राइट साइड में इसका वैल्यू देख सकते हैं 14,941। अभी भी मार्केट डाउन, डाउन ट्रेंड में जा रहा है। राइट साइड में आपको देखिए यहाँ पर शो कर रहा है स्ट्रॉन्ग डाउन, मार्केट में मैक्सिमम जो पोजीशन है सेलर्स के लिए स्ट्रॉन्ग है। तो इस इंडिकेटर में बेसिकली सिग्नल और ट्रेंड, ये दो चीज़ को ही आपको फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप ट्रेंड को सही से आइडेंटिफाई कर लिए तो आप कहीं पर भी एक अपना रिजल्ट बना सकते हैं। तो ये जो कंसेप्ट है ये स्कैल्पिंग एंड ट्रेंड रिवर्सल के ऊपर बेस करके काम कर रहा है। तो not only Nifty, ये cash, future, commodity option, forex सबके लिए एप्लीकेबल है। मेन चीज़ होता है मार्केट का ट्रेंड को, मार्केट का सेंटीमेंट को समझना। अगर आप इस चीज़ को समझ जाएंगे तो आप कहीं पर भी अपना प्रॉफिट बना सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा ऑब्वियसली लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप मेरा चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, ताकि इस तरीके का आपको वीडियो मिलता रहे। और इस मार्केट रिलेटेड अगर आपको मेरा और भी बहुत सारा वीडियोस देखना है या मुझसे कांटेक्ट करना है, वीडियो का नीचे मेरा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, वहाँ पर मेरा डिटेल्स दिया हुआ है। तो thank you, thank you so much, good bye.